नमस्कार, सब भी कहानिया, चैनल में आपका स्वागत है, हमारी आज की कहानी है, कुद्रत का करिश्मा, आज सुभा सुभा शोभा जी मंदिर जाने के लिए तयार हो गई थी, वो रोज मियम से मंदिर जाती थी, अभी दरवाजा हलका सा खुला ही था, कि उनकी बहु मनीशा अपने पती सुधीर से कहने लगी, मैं तो रोज सुभा की खटपट से परेशान आ गई हूँ, सुभा सुभा सोने भी नहीं देती, तुम्हारी मां खुद तो नहाद होकर मंदिर के लिए निकल जाती है, और दिन भर मैं ही सारा काम करने में लगी रहती हूँ, सारे घर का क काम मुझे ही देखना होता है, लेकिन मनीशा ऐसा तो नहीं है कि पूरे घर का काम तुम ही करती हो, जाडू पोछा और बरतन के लिए तो काम वाली बाई रखी हूई है, और मुझे मालूम है कि सबजी साफ कराना और काटने जैसे काम तो मेरी मां ही करवाती है, लेकिन तु कि सुभा सुभा चिलाना शुरू कर देती हो, अजी जाडू पोछा और बरतनों के अलावा भी बहुत सा काम होता है घर में, तुम्हारी मा तो मंदर में दो घंटे लगा कर आती है, इतने तक मैं सारा काम निप्टा चुकी होती हूँ, मुझे तो एक बात समझ नहीं आती, जब इनका घर में दिल लगता ही नहीं है तो तुम इन्हें किसी वृधाश्रम में क्यों नहीं छोडाते, वहां इन्हें इनकी उम्र की सहेलियां भी मिल जाएंगी, मनीशा, मैं तुमसे कितनी बार कह चुका हूँ, मेरी मा के बारे में ऐसी बाते मत किया करो, मुझे तो सम आज नहीं आता कि मैं तुमसे बात करके सिर्ख हपाई कर ही क्यों रहा हूँ, तुम्हारा तो ये रोज का काम है, अब थोड़ी देर शांती से मुझे सोने दो, शोभा जी अपने बेटे और बहु की सारी बाते सुन चुकी थी, लेकिन वो जानती थी कि यह तो उनकी बहु का रोज का काम है, उसने घर का माहौल ही ऐसा बना रखा था कि वहां कोई शांती से रही नहीं सकता था, इसलिए थोड़ी देर शांती में रहने के लिए शोभा जी मंदर चली जाया करती थी, बरसों पहले उनके पती की मृत्यू हो चुकी थी, इकलोते बेटे सुधीर के अलावा उनका था ही कौन? सुधीर उन्हें उनकी शादी के दस साल बाद मननते मांग मांग कर मिला था, यदि वे उसके साथ न रहती, तो फिर कहां जाती? सुधीर भी अपनी मां का पूरा ख्याल रखता था, सुधीर और मनीशा का एक बेटा है, राजू, जिसे अपनी द जब भी शोभा जी अपने पोते के साथ हस्ती, बतियाती, तो बहु की घूरती नजरे, उनकी हसी को वहीं दबा देती, और वो सहम कर रह जाती, राजू अपनी दादी से इतना अधिक प्यार करता था, कि एक पल भी वो उनके बिना बिताना नहीं चाहता था, यही बात मनी इशा को अच्छी नहीं लगती थी, सुधीर जब भी शाम को दफ्तर से लोटकर आता तो अक्सर उसके सामने एक ही रट लगाय रखती, कि मैं तो तुम्हारी मा का काम करते करते ठक चुकी हूँ, तुम्हारी मा तो दिन भर पड़े-पड़े खांसते रहती है, अब मुझे इनसे छुटकारा चाहिए, शोभा जी कि हमेशा यही कोशिश रहती, कि उनकी बहु पर काम का बोज कम से कम रहे, तबियत ठीक रहती तो बहु के साथ उसके काम में हात बंटा दिया करती थी, जब भी काम वाली बाय छुट्टी पर रहती तो बिना देर किये, बरतन भी कर दिया करती थी, लेकिन बहु पर तो जैसे उन्हें व्रिधाश्रम भेजने का भूत सवार हो चुका था, जिस कारण घर में हमेशा कलह का वातावरन रहता था, पर सुधीर यह बात मानने को बिलकुल तयार नहीं था, इसी प्रकार ही काफी समय व्यतीत होता रहा, आज मन मनीशा के कुछ रिष्टेदार उसके घर आये हुए थे तो शोभा जी को उसी समय खांसी छिड़ गई, वे काफी देर जोर जोर से खांसते रही, उस समय तो मनीशा ने कुछ नहीं कहा, लेकिन रात को जब सुधीर घर लोटा तो मनीशा ने फिर से हंगामा शुरू कर दिय और जित ठानली की अब वो मानजी को व्रिधाश्रम भेज कर ही दम लेगी, रात को जब सब लोग सो रहे थे तो सुधीर पानी पीने के लिए अपने कमरे से बाहर आया, देखा तो मा के कमरे की बत्ती जल रही थी, सुधीर ने अंदर जाकर देखा तो उसकी मा किसी गहन सो कुछ में गुम थी, सुधीर अपनी मा के पास जाकर उनकी गोद में सर रखकर लेट गया, क्या हुआ मा, कोई परेशानी है बेटा, मैं सोच रही थी कि केवल मेरी वजह से तुम दोनों में रोज क्लेश होता है, घर का वातावरन बोजहिल हो चुका है, बेटा मैं तो अप मुझे रिशिकेश के व्रिधाश्रम में छोड़ाओ, लेकिन मा, मैं जीते जी, आपको अपने से अलग कैसे कर सकता हूँ, मुझे तो आप मेरी जान से भी ज्यादा प्यारी हो आज मैं, कुछ भी हो, केवल आपके ही परिश्रम का फल है, मैं आपके कर्ट से कभी मुक्त न मुझे रास नहीं आ रहा, मैं केवल कुछ ही समय के लिए वहाँ जाना चाहती हूँ, जब इस घर का वातावरन शांत हो जाएगा तो, तुम मुझे वापिस ले आना, मेरी हवा पानी बदल जाएगी तो, मुझे भी अच्छा लगेगा, और आजकल तो व्रिधाश्रमों मे अच्छी सुविधाएं दी जाती है, मुझे भी वहाँ अपनी उम्र के लोग मिल जाएंगे तो, मेरा भी दिल लगा रहेगा, तुम लोगों को जब भी मेरी याद आए तो, मुझे से मिलने आ जाना, सुधीर अपनी मा की बात सुनते हुए, लगातार उनके चहरे की तरफ देख रहा था, उनके चहरे पर मुस्कुराहत थी, लेकिन उनकी आखों में छुपा आंसूओं का सैलाप सुधीर साफ साफ देख पा रहा था, हालातों से मजबूर सुधीर जाकर वापिस अपने बिस्तर पर लेट गया, आखों की नीन तो अब गायब हो चुकी थी, मा के बारे में सोचते सोचते सुधीर अतीत के पन्ने पलटने लगा, वो करीब पांच वर्ष कही था जब उसके पिता का निधन हो गया था, उसकी माँ शोभा पर रिष्टेदारों ने दूसरी शादी करने का दबाव बनाया, लेकिन उन्होंने फैसला लिया कि वो दूसरा वि इसलिए घर पर रहकर ही टिफिन सर्विस शुरू की, ना सुभर देखी, ना शाम, और कड़ी मिहनत करते हुए अपने बेटे को पढ़ाया लिखाया और इस लायक बनाया, कि वो आज एक सरकारी बैंक में मेनेजर के पत पर आसीन है, सुधीर ने अपनी मा का संघर्श मय ज जीवन देखा था, इसलिए वो चाहता था, कि उसकी पतनी नौकरी न करके घर संभाले, और उसकी मा की सेवा करें, परंतु सुधीर का यह मात्र प्रेम, मनीशा को कतई पसंद नहीं था, और इस बात ने मनीशा को और भी अधिक चिर्चिरा बना दिया था, वो ये थी, कि उसका बेटा राजू भी अपनी मा से ज्यादा अपनी दादी से ही प्यार करता था, इस सब का परिणाम ये हुआ, कि मनीशा आए दिन अपनी सासु मा पर कटाक्ष करने लगी थी, और अपने तीर जैसे शब्दों से घायल करने लगी, शोभा जी सहनशीलता की मूर्ती थी परन्तु अपनी बहु के मुक से कटाक्ष सुनते सुनते, शोभा जी का अंतर्मन धीरे धीरे जवाब देने लगा था, धीरे धीरे वो अस्वस्त रहने लगी, और अकसर खांसी करते हुए उन्हें उल्टी हो जाती थी, अब तो बहु उन्हें घिन भरी नजरों से देखन चुकी थी, कि अपनी सासु मां को व्रिधाश्रम भेज कर ही दम लेगी, जिसका नतीजा ये हुआ कि, शोभा जी, हार कर खुद ही, व्रिधाश्रम जाने को तयार हो गई, सुधीर भी यह बात समझ गया था, कि उसकी मां को इस घर में घुट-घुट कर जीना पड़ रहा ह जिस कारण उनका स्वास्थ्य गिर्ता जा रहा है, परिस्थितियों से परास्थ होकर सुधीर अपनी मां को व्रिधाश्रम छोडने के लिए तयार हो गया, लेकिन राजु, अपनी दादी की व्रिधाश्रम जाने की बात सुनते ही, तुरंत अपनी दादी से लिप्ट गया मैं दादी को कहीं नहीं जाने दूंगा, दादी मेरे साथ रहेंगी, चिलाते हुए वो जोर जोर से रोने लगा, उसे रोता देख, सुधीर भी अपना दिल हारने लगा, परंतु फिर उसने अपने बेटे को समझाया, बेटा, दादी को कुछ समय के लिए आराम की जरूरत है, जब कुछ समय के बाद उनकी तबियत ठीक हो जाएगी, तो हम उन्हें वहां से ले आएंगे, आखरकार दिल पर पत्थर रखकर सुधीर अपनी मा को व्रिधाश्रम छोड़ाया, शोभाजी के घर से जाने के बाद सुधीर और राजू बहुत ही उदास हो गए, मनीशा की खुशी का ठिकाना नहीं, राजू हर रोज स्कूल से आने के बाद अपनी दादी के कमरे में बैठा रहता, मनीशा उसे बहुत मनाती कि वो उसके पास आकर बैठें, परंतु वो अकेले ही बैठना पसंद करता था, उस दिन के बाद से सुधीर भी अपनी नौकरी में और अधिक व्यस्त हो गया, और एक महीना कब बीद गया पता ही नहीं चला, बहुत बार सुधीर सोचता कि जाकर अपनी मा को वापिस लेकर आए, लेकिन फिर किसी ना किसी काम में व्यस्त हो जाता, ऐसे करते करते तीन महीने व्यतीत हो गए, और एक दिन आश्रम से सु पुरंत आश्रम पहुंच जाईए। ये बात सुनते ही सुधीर सन रह गया और अपना सिर पकड़ कर धड़ाम से जमीन पर बैठ गया। रोते हुए बोलने लगा कितना क्रूर था मैं जो अपनी मां को ही व्रिधाश्रम छोड़ कर आ गया। और उन्हें वापस लेकर आना त दूर मैं तो उनसे मिलने तक का समय ना निकाल। पाया। मैं उस मां को कैसे भूल गया जिसने अपना संपूर्ण जीवन मुझ पर कुर्बान कर दिया। जिसकी गोद में सिर रखते ही मैं सारी दुनिया की परेशानियों को भूल जाता था। साक्षात ईश्वर का रूप थी मेरी मां और ऐसी पूजनिय मां के जीवन के अंतिम पड़ाव में मैं उनके साथ नहीं था। मैं ऐसा अनर्थ कैसे कर बैठा। सुधीर की आँखों से निरंतर अश्रूधारा प्रवाहित हो रही थी। उसी समय मनीशा भी बजार से वापिस लौट आई। देखा तो पड़ा हुआ लगातार आंसु बहा रहा था। मनीशा उसे देखकर घबरा गई और पूछने लगी क्या हो गया। आप रो क्यूं रहे है। मनीशा को देखते ही सुधीर जोर से चिलाने लगा। सब तुम्हारा किया धरा है। ये केवल तुम्हारे कारण हुआ है। लेकि हमेशा के लिए तुम्हे छुटकारा दे दिया। मा ये दुनिया छोड़ कर हमेशा हमेशा के लिए चली गई है। ये सुनते ही मनीशा को जटका लगा और राजू तो ये सुनते ही जोर जोर से रोने लगा। मनीशा सुधीर से माफी मांगते हुए उसे सांत्वना देने लगी हमें जल्दी ही रिशिकेश के लिए निकलना होगा लेकिन बाहर तेज बरसात है जैसे ही बारिश कम होगी हम चल पड़ेंगे लेकिन बारिश हर बीत्ते पल के साथ तेज होती जा रही थी सुधीर ने समय व्यर्थ ना गवाते हुए ड्राइवर को फोन किया और उसे कह कि उन्हें जल्दी से जल्दी रिशिकेश पहुँचना है लेकिन ड्राइवर ने कहा कि रिशिकेश के पूरे रास्ते में तेज मूसलाधार वर्शा हो रही है पानी भर जाने के कारण पूरा मार्ग रुका हुआ है बार जैसी स्थिती बनी हुई है ऐसे में घर से बाहर न आश्रम से सुधीर के पास दोबारा फोन आया कि यदि वे लोग सुभा तक नहीं पहुचते है तो आश्रम के अधिकारी ही स्वयम शोभा जी का अंतिश्टी संसकार कर देंगे लेकिन बारिश कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी दुखी मन से सुधीर बैठा हुआ यही सो सारी रात बीट गई और सुभा हो चुकी थी लेकिन अभी तक मूसलाधार बारिश नहीं रुकी थी जब सुभा तक उनका जाना संभव ना हो पाया तो आश्रम में उनकी मा का संसकार कर दिया गया दो दिन बाद सुधीर अपने परिवार के साथ आश्रम पहुचा और अप सुधीर का किसी काम में मन नहीं लग रहा था लेकिन इस घटना ने राजू को तो जगजोर कर रख दिया उसका बचपन जैसे कहीं गुमसा हो गया उसकी मा जो सबजी बना कर देती वह खा लेता जहां बैठने को कहती वहां बैठ जाता वो गुमसुम सा सारे काम करते जा र पाता था एक दिन राजू जब स्कूल से घर वापिस आया तो आकर बिस्तर पर निधाल सा गिर गया मनीशा ने देखा तो उसे बुखार था थमामीटर लगाने पर पता चला कि बुखार 104 डिग्री था मनीशा घबरा गई और तुरंट सुधीर को फोन किया जल्दी से उसे ड चार डिग्री के करीब रहता रह रहकर राजू नींद में भी दादी मा को बुलाता रहता करीब एक सप्ता तक भी जब दवायों ने असर नहीं किया तो वे दोनों राजू को मनुचिकित्सक के पास लेकर गए राजू हमेशा बढ़बढाता रहता दादी अब मेरे पास बापिस आ जाओ आप मेरे पास रहोगी उसकी मानसिक स्थिती को देखते हुए डॉक्टर ने कहा बच्चे के दिमाग पर बहुत बुरा असर पड़ा है क्या अब इसकी दादी जी इसके साथ नहीं रहती सुधीर ने दादी जी के रिशिकेश छोड़ने से लेकर अभी तक की सारी कहानी डॉक्टर साहब को बताई और बताया कि किसी भी प्रकार से बच्चे की हालत में कोई सुधार नहीं आ रहा उनकी बात सुनकर डॉक्टर ने कहा देखिए मैं जानता हूं कि आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा लेकिन इस समस्या से निपटने का केवल एक यही हल है आपको किसी बूरी महिला को राजू की दादी बना कर लाना होगा और उन्हें अपने घर में रखना होगा जब तक राजू पूरी तरह ठीक नहीं हो जाता डॉक्टर साहब द्वारा बताई गई योजना सुधीर और मनीशा को कुछ अटपटी सी लगी लेकिन व फिर मनीशा ने सुधीर से कहा क्यों न किसी वृधाश्रम से दादी जी का इंतजाम किया जाए विधी का विधान तो देखिये जो मनीशा राजू की सगी दादी को बोच समझ कर वृधाश्रम में छोड़ कर आई थी आज वही मनीशा अपने बेटे के जीवन की खातिर किस अन्य महिला को वृधाश्रम से लाने को तयार हो गई डॉक्टर के सहयोग से दिल्ली के एक वृधाश्रम के संचालकों से बात की उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले ही एक वृधा उनके आश्रम में आई है जिनका कोई सगा समबंधी कभी मिलने नहीं आया कुछ समय पह सुविधा नहीं होगी। वो बहुत ही हस्मुख है। सुधीर डॉक्टर साहब के साथ राधाजी से मिलने गया। जो की दादी बन रही है तो देखा कि वो बहुत मोटी है। उनके सिर के बाल भी छोटे थे और वो चश्मा लगाती है। उनके चहरे पर कुछ चोट के निशान थे। वहां से आने के बाद सुधीर ने डॉक्टर साहब को बताया। मेरी मा के बाल बहुत लंबे थे। वो बहुत ही पतली थी और चश्मा नहीं लगाती थी। पता नहीं राजू उन्हें अपनी दादी मानेगा या नहीं। तो डॉ डॉक्टर साहब ने राधा जी को अपने पास बिठा कर उन्हें राजू से मिलवाया। राजू ने पूछा कि आप तो भगवान जी के पास चली गई थी ना। फिर आप वापिस कैसे आ गई और आप इतनी मोटी कैसे हो गई। आपके बाल कहा गए। डॉक्टर ने कहा। राजू तुम बीमार हो गए थे ना इसलिए भगवान जी ने इन्हें तुम्हारे लिए वापिस भेज दिया। यहां आश्रम में इन्होंने अपना खूब ध्यान रखा। खूब व्यायाम करके इनकी सेहत बहुत अच्छी हो गई है। इनके साथ रहकर तुम भी इनके ज आदी एक साथ खाना खाएंगे। उसकी बात सुनकर मनीशा मन ही मन बहुत संतुष्ट हुई लेकिन उसकी अंतरात्मा उसे धिकार रही थी कि काश वो अपनी सास के साथ दुर्व्यवहार नहीं करती। तो उसे आज ये दिन ना देखना पड़ता। राधा जी बहुत जल् गुल मिल गया। सब कुछ पहले जैसा होने लगा। लेकिन मनीशा अब पहले जैसी नहीं रही थी। वो ना तो दादी जी को कोई कड़वी बात कहती और ना ही उन्हें बोच समझती बलकि उनका पूरा ध्यान रखती। लेकिन राजु को अपनी दादी जी में एक परिव पहले से ज्यादा बोड़ी हो गई है और इस उम्र में याददाश्ट कमजोर हो जाती है इसलिए तुम्हें पढ़ा नहीं पाती है। फिर राजु कहने लगा कोई बात नहीं पापा फिर भी मैं बहुत खुश हूँ। अब मम्मी भी दादी जी को डाटती नहीं है। कभी कभी तो अकेले में दुख से कातर हो उसकी आँखों में आंसु उमड़ाते थे। आज सुधीर सुभा उठा तो अपनी मा को याद करके उदास हो गया। तभी राजु उसके सामने मुस्कुराता चहरा लेकर आ गया। क्या पापा आप रो रहे है? अब तो दादी भी हमारे पास आ गई है। पापा, मेरे पास आपकी उदासी दूर करने का एक बहुत अच्छा आइडिया है। आप आज ओफिस नहीं जाएंगे। हम सब शॉपिंग पर चलेंगे। मेरी और दादी की मनपसंद चीजें खरीद कर लाएंगे और शाम को हम सब पाक सुधीर भी बहुत उदास था तो कुछ देर सोचकर बोला चलो भाई आज तुम्हारी बात मान ही लेते है। इतना सुनते ही राजु खुशी से उच्छल पड़ा। सभी लोग जल्दी से तयार होकर शॉपिंग के लिए निकल गए। सभी का दिल उमंग और प्रसन्नता से भरा हुआ था। शॉपिंग के बाद उन्होंने रस्टोरंट में खाना खाया और शाम को पार्क में खूब मस्ती की। जब घर लोटने का समय हुआ तो सभी लोग गाड़ी में बैठने लगे। सुधीर और मनीशा गाड़ी में बैठ चुके थे और दादी जी जैसे ही गा कहते ही वो उनका हाथ पकड़ कर तेजी से दोडने लगा। दादी ने देखा सामने से एक तेज गती की कार बेकाबू होकर आ रही थी। और राजु को बचाने के एरादे से उन्होंने उसका हाथ तेजी से पीछे की ओर खीचा। राजु तो गाड़ी से बच गया लेकिन दादी मा को गाड़ी से टककर लगी वो कुछ दूरी पर जाकर गिरी उनके सिर से खून की धारा बह निकली मनीशा और सुधीर एकदम घबरा गए शन भर की भी देरी ना करते हुए वे उन्हें लेकर पास के अस्पताल में पहुँचे उन्होंने व्रिधाश्रम के संचालक को भी शीगर अस्पताल आने को कहा डॉक्टर ने तुरंत उनका इलाज शुरू कर दिया और बताया कि उन्हें सिर पर ज्यादा चोट आई है जबकि शरीर पर ज्यादा चोटे नहीं है कुछ समय बाद वृधाश्रम के संचालक भी पहुँच गए सुधीर ने देखा कि दादी जी के होंट कापने लगे थे और वे गुड़ू गुड़ू बोलने लगी सुधीर को ये शब्द सुनकर अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ क्योंकि यह उसके बचपन का नाम है और इस नाम से केवल उसे उसकी मा ही पुकारा करती थी सुधीर हैरान रह गया और बोला इस नाम से तो मुझे मेरी मा पुकारा करती थी वृधाश्रम का संचालक तुरंत ही सारा मसला समझ गया और बोला कि कुछ समय पहले इन माता जी का एक्सीडेंट हो गया था उन्हें सिर पर गंभीर चोट आई थी जिससे उनकी स्मृति चली गई थी मुझे लगता है कि वापिस उसी जगह चोट आने के कारण उनकी स्मृति वापिस लौट आई है थोड़ी देर में दादी जी को होश आ गया और उन्होंने सभी को पहचान लिया और सुधीर को देखते ही उनकी आँखों में आँसु आ गए सुधीर तुरंट अपनी मा से लिप्ट गया और रोते हुए बोला मा अब हम कभी नहीं बिछड़े होंगे मृत्यू भी हमारे प्यार के समक्ष हार गई मा क्योंकि जिस इनसान का दाह संसकार हो चुका हो वो इनसान साक्षाद जीवित सामने हो तो इससे बड़ा आश्चर्य इस संसार में क्या होगा अपने बेटे राजू को देखकर सुधीर बोला बेटा तुम्हारी दादी अब बिल्कुल ठीक है राजू ये सुनकर खुशी के मारे उच्छल पड़ा और सौरी दादी कहकर अपनी दादी से लिप्ट गया मनीशा भी रोते रोते सासु मा से अपने व्यवहार के लिए क्षमा याचना करने लगी इस करुण द्रिश्य को देखकर वहां उपस्थित सभी लोगों का मन भराया और सभी लोग सुधीर और उसके परिवार को खूब बधाई दे रहे थे पूरे परिवार की खुशी का ठिकाना नहीं था लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि आश्रम वालों से इतनी बड़ी गलती हुई कैसे ये जानने के लिए सुधीर ने रिशिकेश के आश्रम में फोन किया और पूरी घटना बताई और गलती कहां पर हुई इसकी जानकारी मांगी तो अगले दिन संचालक ने आकर जो कुछ बताया वो आश्चर्य जनक था आश्रम में शोभा नाम की दो महिलाए थी मृत्यू शोभा अरोडा की हुई थी इत्तफाक की बात थी कि जिस दिन शोभा अरोडा की मृत्यू हुई उसी दिन ही आपकी मा जी यानी कि शोभा शर्मा जी का पैर फिसल जाने के कारण सिर में चोट लगी थी क्योंकि चोट गहरी थी इसलिए इलाज के लिए उन्हें दिल्ली के अस्पताल में भेजा गया और इलाज के बाद उन्हें वहां के ही व्रिधाश्रम में ठहराया गया शोभा अरोडा जी का कोई भी सगा सम्बंदी नहीं था और आश्रम के प्रमुख देख रेक करने वाले मिश्रा जी का तबादला हो चुका था उनके स्थान पर जो नए सज्जन आये थे उनकी अनभीग्यता के कारण रजिस्टर में नाम के साथ दिये गए विवरण पर ध्यान ना देने के कारण ये स्थिती उत्पन हुई व अधिक मस्त रहने के कारण इनका शरीर मोटा हो गया चहरे पर चोट लगी थी इसलिए चहरे पर निशान पढ़ गए और सिर्की चोट के कारण इनके बाल भी छोटे करा दिये गए द्रिश्टी कमजोर होने के कारण आखों पर चश्मा चड़ गया कुदरत का ये करिश्मा देखकर सब लोग हके बक्के रह गए उन्होंने सपने में भी कभी कल्पना नहीं की थी कि उनकी वह मां जिसका वह अस्थी विसरजन भी कर आई थे उन्हें जीवित मिलेगी परन्तु अब उनकी अनुपस्थिती में उनका परिवार में महत्व सभी लोग भली भांती जान चुके थे और उधर मनीशा ये सोच सोचकर शर्म से डूबी जा रही थी कि जिस मा को वो बोच समझकर व्रिधाश्रम छोड़ाई थी आज असल में उसी मा ने उसके बेटे को जीवन दान दिया सुधीर और मनीशा दोनों मन ही मन इस घटना के लिए स्वयम को दोशी मान रहे थे परन्तु दूसरी और उनके मन में तसल्ली थी कि आज दादी मा के कारण ही उनका बेटा राजू उनके सामने सही सलामत खड़ा था आज सचमुच दादी मा और राजू दोनों का पुनरजन्म हुआ था खून के रिष्टे कितने प्रबल होते हैं आज इस घटना ने सिध कर दिया था दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं एक नई कहानी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद